हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel English knowledge tree में। हम सीख रहे हैं how to translate English story, English English story को कैसे ट्रांसलेट करें। तो आज का जो हमारा चैप्टर है वो है ऑलवेज बी काइंड, हमेशा दयालु रहें। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं और आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो english story को ट्रांसलेट करना सीखने के लिए पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इससे पहले भी हमने अपने चैनल पे और वीडियो को अपलोड किया है, अगर आपने उन वीडियो को वॉच नहीं किया है तो उन वीडियो को भी ज़रूर वॉच करें, जिससे आप स्टोरी को ट्रांसलेट करना सीख जाएं। तो आइए शुरू करते हैं आज की वीडियो। देयर वाज अ बॉय, एक लड़का था। हु, हु मीन्स यहाँ पे जो, जब हु से क्वेश्चन किया जाता है कोई तब उसका मतलब कौन होता है, लेकिन यहाँ पे ये सेंटेंस को जोड़ने का काम कर रहा है तो यहाँ पे इसका मीनिंग होगा, अर्थ होगा, वो होगा जो। एक लड़का था जो लिव्ड रहता था, विद साथ में, हिज पेरेंट्स अपने माता पिता के, हैप्पीली खुशी से। देयर वाज अ बॉय, एक लड़का था, who lived with his parents happily, जो अपने माता पिता के साथ खुशी से रहता था। हिज नेम वाज मोहित, उसका नाम मोहित था। वन डे, एक दिन, मोहित आस्क्ड, एक दिन मोहित ने अपनी माँ से पूछा, हिज मदर अपनी माँ से पूछा, टू बाई खरीदने के लिए, एन आइसक्रीम एक आइसक्रीम। एक दिन Mohit asked his mother to buy an ice cream, एक दिन मोहित ने अपनी माँ से एक आइसक्रीम खरीदने के लिए पूछा। He liked ice cream very much, उसे आइसक्रीम बहुत पसंद थी। सो इसीलिए हिज मदर उसकी माँ ने, गेव, गेव मीन्स देना, हिम उसे, सम मनी कुछ रुपए, फॉर आइसक्रीम आइसक्रीम के लिए। इसीलिए his mother gave him some money for ice cream, इसीलिए उसकी माँ ने उसे कुछ रुपए दिए आइसक्रीम के लिए। ही रैन वह दौड़ा, टू ए नियर बाई पास ही की शॉप दुकान पर, टू परचेज खरीदने के लिए, एन आइसक्रीम एक ice cream. He ran to a nearby shop to purchase an ice cream, वह पास ही की दुकान पर आइसक्रीम खरीदने के लिए दौड़ा। ही बॉट उसने खरीदी, एन आइसक्रीम एक आइसक्रीम, उसने एक आइसक्रीम खरीदी। He kept the rest of money in his pocket, उसने केप्ट रख लिए, द रेस्ट ऑफ मनी बचे हुए पैसे, इन हिज पॉकेट अपनी पॉकेट में, उसने बचे हुए पैसे अपनी पॉकेट में रख लिए। व्हेन जब, ही वाज इंजॉइंग जब वह आनंद ले रहा था, the taste of ice cream ice cream के स्वाद का, जब वह आइसक्रीम के स्वाद का आनंद ले रहा था। देयर वाज अ बॉय एक लड़का था on the other side of road road की दूसरी तरफ रोड की दूसरी तरफ एक लड़का था। The boy was looking at him लड़का उसकी तरफ देख रहा था। लुकिंग एट हिम उसकी तरफ देख रहा था। Mohit asked the boy Mohit ने उस लड़के से पूछा Do you like ice cream क्या तुम आइसक्रीम पसंद करते हो? The boy was quiet लड़का शांत था। He did not say anything उसने कुछ नहीं कहा टू मोहित मोहित से। उसने मोहित से कुछ नहीं कहा। मोहित आस्क्ड मोहित ने पूछा Would you like to have anything else क्या तुम कुछ और लेना पसंद करोगे फॉर योरसेल्फ अपने लिए? क्या तुम अपने लिए कुछ और लेना पसंद करोगे? The boy did not answer लड़के ने आंसर नहीं दिया। मोहित अंडरस्टूड मोहित समझ गया दैट कि the boy will not say any single word कि लड़का कुछ भी नहीं बोलेगा। He started उसने शुरू कर दिया टू वॉक अवे जाना, उसने जाना शुरू कर दिया। Mohit told the boy not to go away Mohit ने लड़के से ना जाने के लिए कहा। And bought one ice cream for him और उसके लिए एक आइसक्रीम खरीदी। He called उसने बुलाया that boy उस लड़के को and gave an ice cream to him और आइसक्रीम उसे दे दी। तो स्टूडेंट आइए एक बार फिर से इसके अर्थ को कंप्लीट करते हैं। The boy was quiet लड़का शांत था। He did not say anything to Mohit उसने मोहित से कुछ नहीं कहा। मोहित आस्क्ड मोहित ने पूछा Would you like to have anything else for you yourself क्या तुम अपने लिए कुछ और लेना पसंद करोगे? The boy did not answer लड़के ने आंसर नहीं दिया। मोहित अंडरस्टूड मोहित समझ गया that the boy will not say any single word कि लड़का कुछ नहीं बोलेगा। He started to walk away उसने जाना शुरू कर दिया या वह जाने लगा। Mohit told the boy Mohit ने लड़के से कहा नॉट टू गो अवे ना जाने के लिए। मोहित ने लड़के से ना जाने के लिए कहा and bought one ice cream for him और उसके लिए एक आइसक्रीम खरीदी। He called that boy उसने उस लड़के को बुलाया and gave an ice cream to him और उस लड़के को आइसक्रीम दे दी।
That boy took the ice cream, उस लड़के ने आइसक्रीम ले ली। He said thank you to Mohit, उसने मोहित का धन्यवाद किया। He ran towards his house, वह अपने घर की ओर दौड़ा। आफ्टर दैट, इसके बाद Mohit returned to his home, Mohit अपने घर वापस आया। And told the whole story, और सारी कहानी बताई टू हिज मदर, अपनी माँ को। His mother was very glad, उसकी माँ बहुत खुश थी। फॉर द एक्ट, उस कार्य के लिए, विच मोहित डिड, जो मोहित ने किया। Mohit was also very happy, Mohit भी बहुत खुश था। तो आइए एक बार फिर से इस पैरा का अर्थ को कंप्लीट करते हैं। The boy took the ice cream, उस लड़के ने आइसक्रीम ले ली। He said thank you to Mohit, उसने मोहित का धन्यवाद किया। He ran towards his house, वह अपने घर की ओर दौड़ा। आफ्टर दैट, इसके बाद Mohit returned to his house, Mohit अपने घर वापस आया। And told the whole story to his mother, और सारी कहानी अपनी माँ को बताई। His mother was very glad, उसकी माँ बहुत खुश थी। फॉर द एक्ट, उस कार्य के लिए, विच मोहित डिड, जो मोहित ने किया। Mohit was also very happy, Mohit भी बहुत खुश था।